इंडियन मार्केट का धमाकेदार 125cc परफॉमेंस स्कूटर TVS NTORC का मैं आप लोगों को आज एक नया कलर दिखाऊंगा और दोस्तों ये जो मैट सिल्वर कलर आप देख रहें ये हाली में लांच हुआ है TVS NTORC में और TVS NTORC को हाली में स्कूटर आफ दे येर का अवार्ड मिला है जिसका स्टिकर आपको स्कूटर के फ्रंट की तरफ देखने को मिलेगा और दोस्तों सबसे पहले में आप लोगों के साथ इसका जो BS6 मॉडल आने वाला है कुछी दिनों में यारे कि एक से दो महिनों में उसका अपडेट शेयर कर देता हूँ दोस्तों TVS NTORC में कम्प्लीट इंजीन चेंज यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा BS6 मॉडल जब आएगा और नया BS6 मॉडल अराउंड 8 तो 10,000 रुपीज ज़ादा महेंगा होगा remaining यह जो outgoing BS4 मॉडल है इससे और काफी कुछ cosmetic changes भी आपको देखने को मिलेंगे कई और changes देखने को मिलेंगे जब BS6 मॉडल TVS NTORC launch होगा तो performance पहले से भी और भी बहतर होने वाला है BS6 मॉडल में फिलाल दोस्तों यह जो BS6 मॉडल का यह जो कलर है मैं आप लोगों को यह दिखा देता हूँ और इसका एक quick review भी दे देता हूँ नमस्कार दोस्तों आप देख रहे दे बेंगॉल राइडर मैं हूँ आपका होस्ट्राइजित अगर आप पहली बार इस चैनल में है वैसे दोस्तों बैटरी कनेक्शन नहीं इसलिए में आपको चला के नहीं दिखा पा रहा हूँ लेकिन इसमें आपको Bluetooth का Smart X-Correct function मिलेगा India का flag का emblem मिलेगा और handle mounted indicators भी आपको देखने को मिलेंगे दोस्तों side की तरफ आपको 125 का branding और checkered flag की graphics देखने को मिलेगा और यहाँ पर अगर हम handle bar की बात करें दोस्तों तो carbon fiber finish और parking brake यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है switch gear quality यहाँ पर बहुत ही decent है और engine kill switch आपको देखने को मिल जाता है with DRL and headlight toggle switch दोस्तों अगर meter console की बात करें तो यह आप बहुत ही अच्छी तरह से जानते ज्यादा बताने का भी ज़रूरत नहीं है कि TBS enddoc का जो meter console ही अपने segment में और complete scooter segment में सबसे advanced meter console है दोस्तों यहाँ पर लगभग 55 पचपन अलग-अलग functions देए गये हैं आइफोन के साथ पेर करके Bluetooth के जरिए एप एक आता है प्ले स्टोर में और iPhone के भी आते हैं उसके साथ पेर करके आप GPS navigation, turn by turn navigation, lap timer, कुछ और भी features जैसे की engine temperature और scooter के complete जित्ते भी सारे information है with trip, auto, clock, engine temperature ऐसे बहुत कुछ functions आपको यह जो meter है यहाँ पर देखने को मिलेंगे दोस्तों दोनों ही तरफ यहाँ पर hooks दिये गया है, front और rear और leg space जो है यह बहुत ही यहाँ पर decent दिया गया है sharp cuts और creases पूरे scooter में आपको देखने को मिलेगा और meter में आपको eco और power का indication भी देखने को मिल जाएंगे दोस्तों seat यहाँ पर एक racing style scooter होने के बावजूत भी बहुत ही आरामदा है और यहाँ पर आपको dual red stitching का सुविधा मिल जाता है पीछे आपको split type grab handle देखने को मिलेगा और external fuel filler cap मिल जाएगा और यहाँ पर 5 liters का fuel tank capacity है दोस्तों पीछे की तरफ अगर देखे तो fully LED back lamp मिलेगा आपको T-shape में और इसके साथ ही integrated turn indicators देखने को मिल जाते हैं दोस्तों पीछे की तरफ आपको end top का 3D में emblem मिलेगा पूरे scooter में दोस्तों आपको fully fiber body मिलता है जो कि इसको एक बहुती अपने segment में lightweight और best performance scooter बना देता है पीछे की तरफ आपको दोनों साइड reflectors में मिलेंगे added safety and security के लिए दोस्तों यहाँ पे और भी कुछ colors यहाँ पे शोरूम में मिल गया था तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ यहाँ देख रहे हैं matte cherry red, glossy silver और यहाँ पे racing blue का जो tvs end top है यह भी आप देख लीजे और ज़रूर बताइए कौन सी color आपको पसंद आया है वैसे दोस्तों जो price है यह जो नया model आप लोगों को मैं दिखा रहा हूँ matte silver इसमें भी वही price segment के साथ यह आता है दोस्तों यहाँ पर आपको metal के finished अब देख सकते हैं यहाँ पर rear foot pegs मिल जाता है और carbon fiber का finish बहुत ही बहुत सारी जगाव पर आपको scooter में देखने को मिलेगा दोस्तों यहाँ पर अगर हम seat open करते हैं तो under seat आपको massive 22 liters का storage मिल जाता है जहाँ पर आप बहुत कुछ store करके रख सकते हैं एक छोटा size का full face helmet भी आप शायद यहाँ पर रख सकेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको boot lamp और mobile charging socket भी मिलेगा तो यह एक बहुत ही अच्छी बात है अब देख सकते हैं दोस्तों बहुत ही अच्छा है यहाँ पर space दिया गया है और पीछी जासे कि मैंने आपको दिखाया जो fuel tank है 5 liters का है और मुझे यहाँ पर 5 liters का जो tank ही यह थोड़ हो सकता था अब दोस्तों अगर हम इंजिन की बारे में बात करें तो यह एक single cylinder 4 stroke air cooled 3 valve वाला 125cc का इंजिन है जिसमें power दिया गये है 9.4 PS at 7500 RPM और torque है 10.5 Nm at 5500 RPM इंजिन एक बहुत ही high performance इंजिन है और ready pickup, smooth and linear acceleration आपको मिल जाता है वैसे तो कही जाए तो यह जो scooter है TBA Center की बाइक चलाने का मन नहीं करेगा इसी तरह का यहाँ पर right wheel आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर three valve का badging भी दिया गया है दोस्तों यहाँ अगर हम suspension brakes और tires की तरफ देखे तो front की तरफ आपको telescopic suspension देखने को भी लेंगे दोनों ही तरफ आपको 12-inch के diamond cut tubeless type alloy wheels देखने को मिलता है front की तरफ आपको पेटल डिस्क देखने को मिलता है जिसका size है 220 mm with SBT यानि की sink braking system जिसमें combine braking की सुविधा आपको मिलता है front की तरफ आपको 100 by 80 size का tubeless tire मिलेगा और पीछे की तरफ अगर देखे दोस्तों तो पीछे आपको 110 by 80 size का tubeless tires मिलता है with 130 mm drum brake पीछे की तरफ तो gas field hydraulic coil spring mono suspension देखने को मिल जाएंगे tires बहुत ही grippy है बहुत ही मोटे चौणे tires दिये गये है ताकि road grip अच्छी तरह से यहाँ पे बना रहे है दोस्तों TVS Ntox एक performance scooter है तो जादा बहुत जादा mileage का यहाँ पे आप उम्मीद नहीं कर सकते है फिर भी आपको around 35 km per liter का mileage TVS Ntox से आपको मिल जाएगा दोस्तों यहाँ पीछे wheel base है यह 1285 mm है और अगर हम extra room price Kolkata की बात करें तो 66,300 रुपीज extra room price Kolkata में यह आता है और ground clearance 155 mm है और curb weight है 116 kg दोस्तों यह जो color ही आपको कैसा लग और BS6 का update कैसा लगा हमें ज़रूर share किजिए हमारे साथ comment section पर और आगे हम फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो में किसी नए topic के साथ Till then, thank you, ride safe and thanks for watching